Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो UPSC Prelims 2025 के लिए हम लोग स्ट्रेटजी जो है बहुत अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं, है ना। तो वो स्ट्रेटजी उन लोगों के लिए थी जो लोग सेल्फ स्टडी के माध्यम से UPSC को क्वालिफाई करना चाहते हैं, और ये कुछ भी इसमें गलत नहीं है, है ना। ऐसा नहीं है कि सेल्फ स्टडी के माध्यम से UPSC क्वालिफाई नहीं हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों को एक गाइडेंस क्यों उसकी नीड होती है या क्यों ज़रूरी है वो, खास करके इतने बड़े एग्ज़ाम के लिए, उसके लिए एक प्रोग्राम जो है लास्ट ईयर भी इसको मैंने सक्सेसफुली रन किया है। तो एक नया प्रोग्राम जो है आप लोगों के लिए UPSC Prelims 2025 के लिए डिज़ाइन किया गया है। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ आप लोगों को कहना चाहूँगा, देखो है क्या ये प्रोग्राम, ठीक है। और उससे भी पहले मैं चाहता हूँ कि हम लोग ये बात करें कि mentorship क्यों ज़रूरी है। ध्यान से समझेगा इस बात को, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये mentorship नहीं है, ये फाउंडेशन ही है, है ना। तो मतलब हर एक सब्जेक्ट जो है आप मेरे अंडर तैयार करते हो, तो इसको उस तरह से मत मान लीजिएगा कि हाँ कभी कोई क्लास होती है या कोई टारगेट दे दिया है, हम बता देंगे क्या पढ़ना है क्या करना है, ये वाला ये वाला उतना तक लिमिटेड नहीं है। ये ये इसका मतलब ही ये है कि आप मेरे अंडर तैयारी कर रहे हो तो उसको आपके हर सुख दुख में हम साथ हैं, ये वाली चीज़ है। दूसरी बात ये है कि देखो, अगर <clears throat> आपको कोई गाइड करने वाला नहीं है, ध्यान से समझेगा इस बात को, मन है आपका ज्वाइन करना है करो, नहीं करना है नहीं करो, वो बात अलग की बात है, है ना, उससे कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। मैं आपको क्यों बता रहा हूँ इसको ध्यान से समझिएगा। अगर आपको कोई डायरेक्शन देने वाला नहीं है कि कैसे चलना है, कैसे चलना है, आप मंजिल तक कैसे पहुँचोगे। दूसरी एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को, कि जो चीज़ आप अगर मान लो एक नया पर्सन आता है, तैयारी करता है, है ना, ए नाम का कोई पर्सन है, वो नया आता है, तैयारी करता है ना, स्टार्ट करता है, अपने अकॉर्डिंग सारी चीज़ें देखता है, यूट्यूब से गुमराह होता है, सारी चीज़ें जो भी है, है ना, गुमराह मैं इसलिए ये वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, सब बुरे नहीं है यूट्यूब पे, कुछ लोग ऐसे हैं जो सच में उनको UPSC का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, बट बच्चे उस डायरेक्शन में फंस जा रहे हैं, है ना, चैनल को किसी तरीके से प्रमोट करवा दिया जा रहा है, तो वो कहीं ना कहीं पे वो वाली चीज़ों में वो ट्रैप हो जा रहे हैं। अब ये पर्सन जो है ए पर्सन, इसको जो भी करना है खुद करना है, तो इसको सीखने सीखने में दो तीन साल चार साल लग जाएंगे, फिर ये जब तक सीख पाएगा तब तो हो सकता है इसके अटेम्प्ट भी ख़त्म हो जाए, है ना। एक ऐसा पर्सन है जिसने अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा जो है वो UPSC में गुजार दिया है, अगर आप उसके अंडर तैयारी करते हो तो आपका अपना ये वाला टाइम जो है ना ये बच जाएगा, है ना। चार पाँच साल तीन चार साल जो आपको खुद को सीखने में लगेंगे ना, इसकी ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, है ना। और उससे भी बड़ी चीज़ ये है कि एक बात बताओ, जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो, मान लो आपने जो भी पढ़ा, अब वो आपने सही पढ़ा है या गलत पढ़ा है, ये डिसाइड कौन करेगा? खुद से डिसाइड करोगे? क्या आपके अंदर उतना एक्सपीरियंस है, क्या आप मानते हो कि वो चीज़ जो है आप डिसाइड कर सकते हो, क्या ऐसा लगता है आपको? तो फिर बहुत बड़ी चीज़ है, अगर आप ऐसा कर पा रहे हो फिर तो उससे बेहतर कुछ भी नहीं। दूसरी चीज़, आप आंसर लिखते हो, वो आंसर सही क्या है, उसमें उसकी इंट्रोडक्शन कैसी होनी चाहिए, उसका बॉडी पार्ट कैसा होना चाहिए, उसका कंक्लूजन कैसा होना चाहिए, ये कौन बताएगा आपको?
इसके लिए भी कोई ना एक बड़ा सवाल है, कौन डिसाइड करेगा। पूरी जर्नी में इतने उतार चढ़ाव आते हैं, है ना। कौन से सब्जेक्ट को कहाँ से प्रिपेयर करना है, किस सब्जेक्ट के लिए कौन सी किताब जो है आपको फॉलो करनी है, है ना, कितनी देर पढ़ना है, सुबह पढ़ना है, रात में पढ़ना है, है ना, किन चीज़ों से बचना है, किन ऐसी गलतियाँ जो आपको नहीं करनी चाहिए, फैक्ट कैसे प्रिपेयर करना है, मेंस को कैसे प्रिपेयर करना है, एस्से कैसे प्रिपेयर करना है, है ना, अगर साथ के साथ इंटरव्यू का प्रिपरेशन करना हो वो कैसे करना है, ये सारी चीज़ें जो हैं, प्रीलिम्स को लेकर टेस्टिंग कहाँ से करनी है, कैसी चीज़ों पे फोकस करना है, एनसीईआरटी में कौन सी चीज़ ज़रूरी है, कौन सी छोड़नी है, ये सारी चीज़ें आपको कौन बताएगा, खुद सोच के देखो आप ये चीज़, है ना। और सबसे बड़ी जो दिक्कत बच्चों को रहती है कि सर अगर ऐसा कोई प्रोग्राम है जिसमें आप दो तीन सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो, बाकी सब्जेक्ट कोई और पढ़ा रहा है, ऐसा नहीं है, है ना। ये, ये जो प्रोग्राम है ना, ये कम्प्लीटली आप मेरे अंडर ही प्रिपेयर करते हो हर चीज़ के लिए, है ना। पॉलिटी भी आप हमसे पढ़ोगे, इकॉनमी भी हमसे पढ़ोगे, ज्योग्राफी भी हमसे पढ़ोगे, इन्वायरमेंट भी हमसे पढ़ोगे, है ना, सब कुछ, करंट अफेयर भी हम खुद से ही करेंगे, सारी चीज़ें जो है आप मेरे अंडर प्रिपेयर करते हो। इसका मतलब एक कम्प्लीटली आप mentorship या एक गाइड के अंदर प्रिपरेशन करते हो, एक रास्ता दिखाने वाला आपको कोई है, ठीक है। तो इस चीज़ को समझ लो। अगर इसके बिना, अगर आपने मान लो जैसे बहुत सारे बच्चे हैं वो उनको लगता है मेरे सत्तर नंबर ऑलरेडी थे, साठ नंबर थे, अस्सी थे, मैं थोड़ी सी और मेहनत करूंगा। एक बात बताओ, अगले साल भी इतने आएंगे, ये किसने, कौन सोच रहा है इस बात को, है ना। अगर चीज़ें ख़राब हो गई तो, अगर आपने दो हज़ार पच्चीस मिस कर दिया तो, तो रिज़ल्ट क्या होगा, है ना। मैं आपको किसी चीज़ की गारंटी तो नहीं दे सकता, बट अगर आप सिंसियर student हैं, अगले साल आप, अगले साल आप रिजल्ट भी देखेंगे चीज़ें किस तरीके से आती हैं। अगर आप सिंसियर student हैं और आपको एक प्रॉपर मेरी हर चीज़ को आप फॉलो कर रहे हैं ना, आपका प्रीलिम्स को लेकर कोई दिक्कत फंसेगी ना, आपकी मेंस में कहीं दिक्कत होगी ना, इंटरव्यू में कहीं दिक्कत होगी, कंप्लीट चीज़ें आपकी बेहतरीन हो जाएंगी और एक बेस्ट रिजल्ट आप लोग दो हज़ार पच्चीस में ला पाओगे, है ना। इस चीज़ की मैं एक हिसाब से आपको कंप्लीटली प्रॉमिस कर सकता हूँ, बट गारंटी इस चीज़ को मैं इसलिए वर्ड यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि ये नेगेटिव वर्ड है ना, किसी भी चीज़ की गारंटी नहीं होती, इंसान की गारंटी नहीं है तो मैं आपको upsc की कैसे दे दूँ, है ना। आपको मेहनत करनी है, डायरेक्शन हम देंगे, वो डायरेक्शन चूकेगी नहीं, इस चीज़ को लेकर आप निश्चिंत रहें। अब इस प्रोग्राम में क्या है, सबसे पहली चीज़ आप यहाँ पे देखें, देखो ये ट्यूसडे से प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। इसमें दो क्लासेस आपकी वीकली होंगी, एक तो जो है आपकी क्लास ट्यूसडे को चलेगी और दूसरा दिन हो सकता है थर्सडे हो या सैटरडे हो, दोनों में से एक डिसाइड हो जाएगा नेक्स्ट वीक तक, तो हम प्लान कर लेंगे, ठीक है। अब ये जो दो क्लासेस चलेंगी आपकी, ये जूम पे क्लासेस चलेंगी, है ना। अब आप कहोगे सर जूम पे क्लास कितनी देर चलेगी, वो डिसाइड हो जाएगा। अगर चालीस चालीस मिनट की दो क्लास करनी पड़े तो हम दो करेंगे, उसको लेकर आपको परेशान नहीं होना है। मुझे तैयारी करवानी है, आपको तैयारी करनी है, नेक्स्ट ईयर तक आपकी सारी चीज़ें प्रिपेयर होंगी।
दूसरा ये है क्लासेस जो हैं इस तरीके से होंगी। आंसर राइटिंग जो है हर क्लास में आपको क्वेश्चन दूंगा, आप लिख के मुझे भेजेंगे। अगर हो पाया तो क्लास में सामने बैठ के भी हम लिखवाएंगे, ताकि उसी टाइम पीरियड में आप मुझे आंसर लिख के भेजो। दूसरा, हर क्लास में जो पीछे करवा चुके हैं उस क्लास का टेस्टिंग भी होगा, पूछेंगे, सामने से आंसर लेंगे बच्चों के कितना आपको तैयार है, है ना। ईमानदारी आपको रखनी होगी क्योंकि ऑनलाइन में मैं आपको आके देख नहीं सकता हूँ। हर क्लास में नोट मेकिंग कराएंगे और एकदम टू द पॉइंट नोट्स बनवाएंगे। ऐसा नहीं है कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लिखवा दें और आप खुद से करते फिरो, नहीं, to the point specifically notes होंगे, है ना। उसके अलावा जो भी मतलब सारी तैयारी जो है वो आप इस अंडर में होगी। अब देखो क्लासेस कैसे कैसे चलेंगी। जैसे अगर आप, मैं आपको बताऊं तो एक सब्जेक्ट हम जैसे ट्यूसडे को शुरू करेंगे तो ये सब्जेक्ट मोस्ट प्रोबेबली ज्योग्राफी से स्टार्ट होगा। क्यों? देखो ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट को लेकर बच्चों के मन में बहुत दिक्कत रहती है, है ना। तो इससे सवाल भी लगभग बत्तीस आ रहे हैं, तो हम पहले इसी को क्यों ना उठा लें, है ना। इसी को अच्छे से कर लेते हैं ताकि कम से कम ये वाला सेगमेंट अच्छा हो जाए। अगर इसमें आप लोग पच्चीस प्लस सवाल भी सही कर पा रहे हैं तो इससे बेहतर कुछ नहीं है, आपका आधे से ज़्यादा प्रीलिम्स श्योर हो जाएगा। अब इसके अंदर भी स्पेसिफिक क्लास चलेगी, ऐसा नहीं है कि हम लगे ही रहेंगे ज्योग्राफी या एनवायरनमेंट को। एक स्पेसिफिक ड्यूरेशन में मैं इसको प्लान कर रहा हूँ बहुत अच्छे तरीके से, है ना। तो एक सब्जेक्ट तो आपका यहाँ चलेगा ट्यूसडे को। दूसरा, जो क्लास आपकी थर्सडे या सैटरडे को होगी उस क्लास में हम क्या करेंगे, उस क्लास में हम जैसे मान लो पहले एस स्टार्ट होगा, फिर I R start होगा। ये ऑनलाइन mentorship के लिए अलग से इसको फी नहीं करनी है, बाकी बच्चे जो नए सिर्फ इसी के लिए जुड़ेंगे उनके लिए अलग से कोर्स होगा ये, बट आपके लिए ये क्लास फ्री रहेगी, है ना। तो इसमें एस से चलेगा, I R चलेगा, जितने भी जो मेंस के सब्जेक्ट है, इंटरनल सिक्योरिटी वाला सब्जेक्ट है, ये इसमें फ्री चलेगा, है ना। इसी तरह से चीज़ें जो हैं सारी, डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, इंडियन सोसाइटी हो गई, ये सब्जेक्ट पैरेलल इधर से चलते रहेंगे। तो आपका जो मेन्स का प्रिपरेशन यहाँ होता रहेगा। ज्योग्राफी में हम मेन्स करेंगे, फिर जैसे ज्योग्राफी यहाँ खत्म होगा तो हम लोग इन्वायरमेंट स्टार्ट कर लेंगे, इन्वायरमेंट के बाद फिर से इकॉनमी स्टार्ट कर लेंगे, जो मेन मेन सब्जेक्ट हैं, है ना। हिस्ट्री फिर से हो जाएगा, ज्योग्राफी जो आपका पॉलिटी है उस पर भी हम लोग काम करेंगे। तो मैं आपको ये चीज़ें करवाने का मेरा प्रयास है कि जल्दी डिफ़िकल्ट सब्जेक्ट जो हैं आपके पहले ख़त्म हो जाएं, उसके बाद जाकर आप चीज़ों को बहुत अच्छे तरीके से प्लान कर पाओ। सब कुछ मेरे अंडर होगा, फिर से मैं कह रहा हूँ, निश्चिंत होकर आप तैयारी कर पाओगे। क्या सब टेंशन खत्म हो जाएगी। ये बार बार यूट्यूब पे जो सर्च करते हो ना, क्या करना है, कैसे करना है, कौन किस सब्जेक्ट में क्या करना है, वो सब सरदर्द आपका खत्म हो जाएगा, है ना। और अगर आप मेहनत करते हो, बहुत अच्छे तरीके से चीज़ें करते हो, तो अगले साल आपका रिजल्ट जो है बहुत अच्छा रहेगा। इस चीज़ की एक हिसाब से मेरी तरफ से आप गारंटी ही मान लो। मेहनत आपको करनी है, डायरेक्शन मुझे देनी है, हर कदम पे मैं आप लोगों के साथ खड़ा मिलूंगा आपको, है ना। आज बहुत सारे लोग होते हैं जिनको गाइड करने वाला कोई नहीं है, उनके साथ खड़े होने वाला कोई नहीं है, है ना। बहुत ज़्यादा फीस भी बहुत जेन्युइन इस प्रोग्राम की रखी गई है, आप लोग कॉल करके उसके बारे में पता चल कर सकते हैं। मंथली पेड प्रोग्राम है, है ना। अगर आपको चेक करना हो एक महीने आप करके ज्वाइन करके देख सकते हो। दूसरा एनुअल फीस का भी ऑप्शन है, आप एनुअल भी सबमिट कर सकते हो। देखो फ्री में ना जो भी चीज़ मिलती है ना उसकी वैल्यू नहीं होती है, इस चीज़ को समझिएगा। क्यों कोई आपको फ्री पढ़ाएगा, कुछ तो वैल्यू उसको चाहिए। और गुरु दक्षिणा नाम का कॉन्सेप्ट भूल गए आप लोग, वो भी तो आपको पे करना चाहिए ना। तो कहीं ना कहीं पे इस चीज़ को दिमाग से निकालो, जिससे जितना हो पा रहा है बेहतरीन कंटेंट हम यूट्यूब पे निकाल रहे हैं मैक्सिमम चीज़ें, बट एक लिमिट से ज़्यादा कोई भी चीज़ फ्री में मिलती है तो उसकी वैल्यू खत्म हो जाती है। ये चीज़ मैं बहुत अच्छे से देख चुका हूँ, ठीक है। तो आप लोग इस प्रोग्राम में अगर ज्वाइन होना चाहते हैं जल्दी से जल्दी इनरोल कर सकते हैं अपने आप को। लिमिटेड सीट हम रखेंगे, बहुत ज़्यादा बच्चों की भीड़ नहीं करनी है हमें, है ना, ताकि हम फोकस कर पाएँ उन पर अच्छे से काम कर पाएँ। अगर आप चाहते हैं कि आप इस प्रोग्राम में या इस क्लास में ज्वाइन करें पहले ही दिन से, कल तक अपना इनरोलमेंट करवा लीजिएगा। फीस को लेकर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आप खुद मुझसे बात करके पता कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।